Namskar mitro, मैं Bharat Raneja अपने ज्योतिष प्रोग्राम में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज हम बात करेंगे कि जन्म कुंडली के अनुसार कैसे पता करें सुंदर पत्नी प्राप्ति के योग। जातक की जन्म कुंडली में कुछ ऐसे ग्रह होते हैं जिससे अनुमान लगाया जा सकता है, हम पता कर सकते हैं कि जातक की जन्म कुंडली में सुंदर पत्नी प्राप्ति के योग है या नहीं। तो ये कैसे पता करेंगे? तो मित्रों, पहले आपको देखना होगा आपकी जन्म कुंडली। आपकी जन्म कुंडली आप अपने समक्ष रखें और फिर चेक करें कि जन्म कुंडली में सप्तम भाव जो है, सप्तम भाव में नंबर कौन सा लिखा हुआ है। सप्तमेश जो है, जन्म कुंडली में सप्तम भाव से हम जान सकते हैं विवाह की स्थिति के बारे में, गृहस्थ जीवन के बारे में। तो सप्तम भाव में जो नंबर लिखा है वो नंबर कौन सा है, तो वो नंबर सम नंबर होना चाहिए, जैसे कि दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, आठ नंबर, दस नंबर या बारह नंबर। अब आपको देखना है कि आपकी जन्म कुंडली में सप्तमेश कौन है। तो दो नंबर लिखा हुआ है तो आपकी जन्म कुंडली में सप्तमेश होगा शुक्र ग्रह। चार नंबर लिखा हुआ है तो सप्तमेश होगा चंद्र ग्रह। इसी तरह छः नंबर लिखा हुआ है तो सप्तमेश होगा बुध ग्रह। आठ नंबर लिखा हुआ है तो सप्तमेश होगा मंगल ग्रह। और दस नंबर लिखा हुआ है तो सप्तमेश होगा शनि ग्रह। और बारह नंबर लिखा है तो सप्तमेश होगा गुरु ग्रह। अब आपको देखना है कि आपकी जन्म कुंडली में सप्तमेश जो है वो जहाँ पर बैठा है वहाँ पर भी सम नंबर होना चाहिए। सम नंबर समझ गए कि अगर आपकी जन्म कुंडली में सप्तम भाव में सम राशि है और उसमें जो सप्तमेश है, जैसे मैंने आपको बताया कि दो नंबर लिखा है तो सप्तमेश शुक्र होगा और चार नंबर लिखा है तो सप्तमेश चंद्रमा होगा। तो अब आपकी जन्म कुंडली में आपको देखना है कि सप्तमेश जहाँ पर बैठा है वहाँ पर भी सम राशि होनी चाहिए, यानी दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, आठ नंबर, दस नंबर या बारह नंबर होना चाहिए। अब मित्रों ये हो गया। अब सप्तम में शुक्र के अलावा कोई दूसरा ग्रह है तो आपको देखना है कि आपकी जन्म कुंडली में शुक्र भी सम राशि जहाँ पर लिखा हुआ है, यानी दो नंबर, चार नंबर, छः नंबर, दस नंबर, आठ नंबर या बारह नंबर लिखा है, वहीं पर शुक्र ग्रह भी होना चाहिए। अगर ये तीनों योग मिलते हैं, यानी आपकी जन्म कुंडली में सप्तम भाव में सम राशि हो और तो आपका विवाह जो है एक सुंदर स्त्री से होगा, यानी आपकी पत्नी जो है वो सुंदर होगी। तो इस तरह से आप चेक कर पाएंगे कि आपकी जन्म कुंडली में सुंदर पत्नी का योग है या नहीं। तो ये थी एक योग के बारे में जानकारी। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी को लेकर। धन्यवाद।